नमस्कार, मैं सपना सिंह स्वागत करती हूं आप सभी का Prime TV के दैनिक कार्यक्रम समय चक्र में। कार्यक्रम में हमारे साथ मौजूद है ज्योतिष आचार्य रविशंकर जी। रविशंकर जी, Prime TV में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो पंडित जी से जानेंगे आज ग्रहों की चाल कैसी है और समस्या का समाधान क्या है और क्या कहता है आज का पंचांग।
ओम हरये नमः, ओम हरये नमः, ओम हरये नमः, ओम हरये नमः, ओम हरये नमः। विक्रम संवत 2080 मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष सप्तमी दिन मंगलवार, दिनांक 19 दिसंबर 2023, नक्षत्र आज पूर्वाभाद्रपद योग सिद्ध योग, चंद्रमा कुंभ राशि में स्थित, सूर्योदय प्रातः छह बजकर उनचास मिनट, सूर्यास्त सायं पाँच बजकर सोलह मिनट पर। राहु काल दोपहर तीन बजे से लेके साढ़े चार बजे तक। आज दिशा शूल उत्तर दिशा।
अब पंडित जी आपसे जानना चाहेंगे कि क्या है आज का राशिफल। तो सबसे पहले पंडित जी आपसे जानना चाहेंगे मेष, वृष और मिथुन राशि वालों के लिए आज के दिन में क्या है खास।
देखिए, मेष राशि वाले, मेष राशि वाले आज आपको नौकरी में उन्नति के संकेत मिल रहे हैं। महत्वपूर्ण कार्य में आपको सफलता मिल सकती है और व्यवसायिक धन लाभ हो सकता है। साथ ही अगर मेष राशि वाले कोई कार्य विशेष से निकल रहे हैं तो आज के दिन आपको हनुमान जी को मीठा पान अर्पित करें, तांबुल, आपके कार्य सिद्ध होंगे। दूसरी राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए आज शुभ समाचार मिलेगा। कानूनी मामलों में आप परेशानी आपकी दूर हो सकती है, साथ ही व्यवसाय में लाभ होगा और दान धर्म में आज आपकी रुचि बढ़ेगी, जो आप करें भी तो आपके लिए बेहतर रहेगा। साथ ही अगर आप कोई कार्य विशेष के लिए निकल रहे हैं तो आज के दिन हनुमान जी को लाल लड्डू चढ़ाएं और लोगों में वितरित करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। तीसरी राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए आज आप वाद विवाद से बचें, विश्वास पात्र से धोखा मिल सकता है। साथ ही आपको व्यवसाय में लाभ होगा। वाहन से सावधानी बरतें, अगर चला रहे हैं तो उससे सावधान रहें आज के दिन। साथ ही अगर आप कोई कार्य विशेष से आप निकल रहे हैं आज के दिन तो आप हनुमान जी को सामने कपूर और लौंग एक दिए में रखकर जलाएं और उनको सात बार प्रणाम करें, आपके कार्य सिद्ध होंगे।
अब बात करेंगे कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों के बारे में।
जी, कर्क राशि। कर्क राशि वाले आज के दिन आपको नौकरी प्रतिष्ठा में कद बढ़ सकता है, साथ ही आपको व्यवसाय में उत्तम लाभ होगा। साथ ही कर्क राशि वालों को विकास कार्यों में आज आपको सफलता मिल सकती है। अगर आप कोई कार्य विशेष के लिए निकल रहे हैं तो आप आज कोई मीठे से बनी कोई भी चीजें दान करें, वो आपके लिए अच्छा रहेगा।
साथ ही अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, व्यक्तिगत संबंध सहायक होंगे, साथ ही आपको व्यवसाय में विशेष लाभ हो सकता है। लेकिन आज सिंह राशि वाले थोड़ा अपने दिमाग का ज्यादा प्रयोग करें, किसी के बहकावे में मत आए। साथ ही सिंह राशि वाले अगर कोई कार्य विशेष से आप निकल रहे हैं तो आप हनुमान जी को लाल चंदन चढ़ाएं, आपके कार्य सिद्ध होंगे। अगली राशि आपकी कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए आज के दिन आप पूर्व नियोजित कार्य में सफलता मिलेगी आपको। नौकरी में आपको अधिकारी आपके अनुकूल रहेंगे, साथ ही आपको व्यवसाय में धन लाभ हो सकता है। अगर आप कोई कार्य विशेष के लिए कन्या राशि वाले निकल रहे हैं तो आज के दिन आपको हनुमान जी को आप प्रणाम करें, साथ ही कपूर लौंग एक दीपक में रख के जलाएं, फिर से उनको प्रणाम करें, आपके कार्य सिद्ध होंगे।
अब पंडित जी आपसे जानेंगे तुला, वृश्चिक और धनु राशि के बारे में।
तुला राशि वाले, तुला राशि वाले अपने स्वजनों से आज मनमुटाव हो सकता है। साथ ही आपको संपत्ति संबंधित मामला आपका अटक सकता है अगर कोई चल रहा है पारिवारिक। साथ ही व्यवसाय में आपके मंदी रहेगी। अगर आप कोई कार्य विशेष से विशेष निकलना चाहते हैं तो आज के दिन आप हनुमान जी को लाल लड्डू अर्पित करें, आपके कार्य बन सकते हैं, लोगों में उसका वितरित भी करें। साथ ही अगली राशि आपकी वृश्चिक राशि, भाग्य सहायक रहेगा, सुख सुखद परिवर्तन संभव है आज के दिन आपका। साथ ही आप व्यवसायिक विस्तार होगा और धन लाभ से आप खुश रहेंगे, मन शांत रहेगा, लेकिन आपको अपने गुस्से पे नियंत्रण करना होगा। साथ ही अगर आप कोई कार्य विशेष के लिए निकल रहे हैं वृश्चिक राशि वाले तो हनुमान जी को मीठा पान तंबूल अर्पित करें, आपके लिए कार्य सिद्ध होगा। अगली राशि आपकी धनु राशि। धनु राशि वाले आज के दिन आप मान प्रतिष्ठा की चिंता रह सकती है आपको, या आपको हानि भी हो सकती है, तो इसका विशेष ध्यान दें। साथ ही स्वजनों से वाद विवाद संभव है और व्यवसाय में आपको लाभ कम हो सकता है, तो आज के दिन थोड़ा ध्यान रखें। साथ ही वृश्चिक राशि वाले अपने व्यापार में थोड़ा अगर विस्तार करने की सोच रहे हैं तो उसका भी थोड़ा आज के दिन ध्यान रखें। धनु राशि वाले आपको आज के दिन पीली वस्तुओं का दान करें, आपके लिए शेष कर रहेगा।
अब रविशंकर जी अंतिम तीन राशि वालों का आज का दिन कैसा होगा ये भी जानना चाहेंगे, मकर, कुंभ और मीन राशि वालों के लिए।
जी देखिए, मकर राशि वाले, मकर दसवीं राशि मकर राशि, आत्मबल में वृद्धि होगी, कार्य क्षेत्र में सम्मान बढ़ेगा, आपके अटके सरकारी कार्य बन सकता है। साथ ही आपको आज के दिन वाहन से सावधान रहना होगा। अगर आप कोई यात्रा करना चाहते हैं तो आज ना करें। साथ ही अगर आप कोई कार्य विशेष के लिए निकल रहे हैं तो हनुमान जी को चोला अर्पित करें, आपके लिए कार्य सिद्ध होगा।
अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आज के दिन उत्साह में कमी रहेगी, साथ ही कर्म प्रलोभन में आपको नई दिशा मिल सकती है, साथ ही आप प्रलोभन ना करें किसी भी चीज को। नई परेशानी आ सकती है, व्यवसाय में आपको लाभ कम होगा, सेहत आज आपका नरम रह सकता है, तो इसका विशेष ध्यान रखें। अगर आप कोई कार्य विशेष के लिए निकल रहे हैं तो हनुमान जी को चोला अर्पित करें और उनसे विनती करें कि हमारे कष्टों को हरें, आपके लिए कार्य सिद्ध होगा। अंतिम और आखिरी राशि मीन राशि। राजनीतिक संबंध आपको लाभ देगा आज, साथ ही आपके आज के दिन धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं, व्यवसाय में लाभ होगा और घर में खुशी का वातावरण रहेगा। बस आप छोटी-छोटी चीजों को इग्नोर करें, नहीं तो आपकी चिंता बढ़ सकती है। बाकी आज आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही अगर कोई कार्य विशेष के लिए आप निकल रहे हैं मीन राशि, तो पीली वस्तुओं का दान करें, आपके लिए कार्य सिद्ध होगा।
पंडित जी, ये तो रही राशियों की बात। अब तमाम सवाल हमारे दर्शक लगातार मेल के जरिए हमको भेज रहे हैं। अब रुख करते हैं सवाल जवाब की ओर। हमारे पास सवाल आया है कोमल जी का। कोमल जी अपनी मैरिज लाइफ से जुड़ी जानकारी चाहती हैं।
जी देखिए, आपने जो बताया कोमल जी का एक अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे रात्रि में नौ बज के तीस मिनट है। इनका अश्विन अश्विन मास के पक्ष पंचमी मंगलवार रोहिणी नक्षत्र में जन्म हुआ है। इनकी जो कुंडली हमारे पास तैयार होके आई है, वृषभ लगन और वृषभ राशि है, यानी लग्नेश आपके सूर्य हैं और शुक्र हैं और राशि स्वामी भी आपके शुक्र हैं। चंद्रमा आपका लग्न में बैठा है, तो आप देखने में बहुत सुंदर होंगी। साथ ही आपका जो आकर्षण होगा वो आपका फेस आकर्षण का केंद्र रहेगा। साथ ही आपको अगर मैरिज लाइफ में दिक्कत आ रही है तो पति से संबंधित आ सकती है, क्योंकि आपके पति जो हैं वो काफी गुस्सा कर सकते हैं। सप्तम भाव में मंगल की राशि वृश्चिक है, उग्र हो सकते हैं, काफी आप पर बुरा भला कह सकते हैं, आप पर हाथ वगैरह भी उठा सकते हैं, तो आप उनसे आराम से बात करिए। मैरिज लाइफ में थोड़ी उतार चढ़ाव आपके हो सकती है, तो इसका आप विशेष ध्यान रखें। साथ ही आप मंगलवार के दिन हनुमान जी के सामने एक घी या सरसों के तेल का दीपक जलाएं शाम को, उसमें दो लौंग डाल दें। 21 दिन कंटिन्यू ये करें, आपके जीवन में और आपके पति के जीवन में जरूर बदलाव आएगा। साथ ही आपके कुंडली में आपके भाई बहन में किसी की हानि भी हो सकती है, अगर हो गई है तो ठीक है, नहीं हुई है तो आप उसका विशेष अपने परिवार को बताइए, थोड़ा सा मंगल की उपासना करें, आपके लिए सही रहेगा। आपकी जो कुंडली में दिख रहा है, आप इंटरकास्ट लव मैरिज की होंगी। आप जैसे लव मैरिज की हैं तो उसको थोड़ा आप एडजस्ट करिए। हर चीज़ों पर बारीकी से लीजिए। आप भावुक भी बहुत होती हैं, आपके मन में कुछ ना कुछ चलता रहता है, तो आप उसको थोड़ा कंट्रोल करिए। आपके करियर के लिए आपकी दशा अच्छी चल रही है और आपका मानसिक संतुलन खो सकता है क्योंकि आपका सूर्य जो है अस्त का है, इसलिए आप सूर्य को मजबूत करिए। डेली सूर्य नमस्कार करिए, कर सकती हैं, और सूर्य को जल दीजिए, नहीं तो आपके पति के साथ साथ आपके बच्चों पर भी ये दिक्कत होगी और फिर आपका परिवार बिखर सकता है। इसलिए आप सूर्य की उपासना करिए और मंगल की उपासना करिए। साथ ही अपने चीजों को थोड़ा संभाल कर चलिए। आप भावुकता में अपनी जो प्राइवेसी होती है वो दूसरे लोगों से शेयर कर देती हैं, जो आपके पति को अच्छा नहीं लगता है, तो आप इसका ध्यान रखें और आपके लिए आगे अच्छा रहेगा।
पंडित जी, अब आपसे जानना चाहेंगे कि आज के दिन का विशेष क्या है और किस राशि के लिए कितना अनुकूल है आज का दिन।
देखिए, मंगलवार का दिन है और मंगलवार को लोग विशेष उपाय करते रहते हैं। अगर आज का दिन मैं बताऊंगा, काफ़ी लोग इस समय है कोविड काल के बाद से कि लोग कर्ज से परेशान हो चुके हैं, क्योंकि उस समय काफ़ी लोगों की नौकरी या व्यवसाय नुकसान हो गया, फिर लोग इधर उधर करके या जो संपन्न लोग थे वो तो शुरू कर दिए, जो छोटे लोग हैं उनको नुकसान हो रहा है। तो अगर आप कर्ज से परेशान हैं तो मैं एक उपाय बताऊंगा, ये आप रेगुलर 21 दिन करिए। मंगलवार के दिन आप सरसों के तेल का दीपक जलाइए हनुमान जी के सामने। अगर घर में मंदिर है तो ठीक है, नहीं मंदिर में जाके जलाइए या फोटो है उसके सामने भी जला सकते हैं। हनुमान अष्टक बजरंग बाण का आप पाठ करिए, हनुमान चालीसा का भी पाठ करिए। साथ ही हनुमान जी के ओम हनु हनुमते नमः का जाप करें एक, एक माला, और आप भगवान से प्रार्थना करें कि हमारा ये दुख दर्द, हमें जो कर्ज से हम परेशान हैं, हमारा परिवार बिखर रहा है, इसको आप दूर करिए। आप कंटिन्यू मंगलवार से शुरू करके 21 दिन ये कार्य कर लीजिए, आपके ऐसे योग बनेंगे कि आपका कोई रास्ता ऐसा भगवान दिखाएंगे, हनुमान जी की विशेष कृपा होगी, जो आप 21 करने के बाद कुछ ही महीनों में आपके कर्ज उतरना शुरू हो जाएगा। साथ ही आपको व्यापार या नौकरी कर रहे हैं तो आपको उसमें विशेष लाभ भी हो।
धन्यवाद पंडित जी हमारे इस खास कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो समय चक्र में आपसे फिर होगी मुलाकात। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम।